तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? स्वागत है आप सबको फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हाँ, कोई ब्लॉग नहीं है, आज कुछ खास जानकारी है जो आपको देने वाले हैं। अक्सर हम लोग ट्रेन में सफ़र करते हैं तो जो कुछ जानकारी है जो सबको होना बहुत ज़रूरी है। और ख़ास करके अभी जो हम बात करने वाले हैं ए सी टू टायर का। ए सी टू टायर और ये L H B coach A C two tier है, इसके बारे में आपको कुछ फीचर्स बताते हैं कि अंदर में क्या-क्या रहता है और किसको इस्तेमाल किस तरीके से करना है और किसको इस्तेमाल नहीं करना है, इसके बारे में आपको भी बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो जैसे ही गेट से एंट्री लीजिएगा तो आपको सबसे पहले यहाँ पर एक डस्टबिन दिखेगा और ये नल दिखेगा, और नल काफ़ी एडवांस क्वालिटी का रहता है इसमें। और ये डस्टबिन है, नीचे आप कूड़ादान डाल सकते हैं। और दूसरा डस्टबिन इधर भी होता है और इसके नीचे एक होता है फायर एक्सटिंग्विशर, और जो आग बुझाने में काम आता है। ये बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि बहुत इजी भी होता है इसको यूज करना। अगर कोच में कहीं आग लग जाता है या कुछ ऐसा अप्रिय घटना हो जाता है तो इससे बुझा सकते हैं। और बाकी इधर देखिए दो ठो टॉयलेट होता है, एक ठो वेस्टर्न कल्चर का टॉयलेट होता है और एक इंडियन कल्चर का टॉयलेट होता है। और इसमें जो टॉयलेट होता है काफ़ी साफ़ सुथरा होता है और सब में लगभग साफ़ सुथरा होता है। और ये देखिए ये है इसका डस्टबिन, ये इसको हम लोग नल है, ये बेसिन। और ये देखिए सॉफ्ट कंटेनर है, इसमें कुछ लिक्विड रखा हुआ रहता है, इससे निकाल के हाथ धोने के लिए। और ये फ्लश वाल्व है, प्रेस टू फ्लश लिखा हुआ है, दबाने से पानी निकलेगा, टॉयलेट साफ होगा। दूसरा एक और चीज़ है ऊपर में देखिए, और स्मेल को बचाने के लिए भी है, जो गंदा स्मेल आता है उससे बचाता है वो। साइड एक साइड होता है इंडियन कल्चर का बाथरूम, ये इंडियन कल्चर का टॉयलेट है। और इधर भी देखिए इसमें एक बड़ा सा मिरर रहेगा आपको, और एक ठो सॉफ्ट कंटेनर रहेगा, और ये नल रहेगा, और बेसिन है, और ये आपका डस्टबिन हो गया। और इधर देखिए इसमें एक ठो स्टील मग भी रहता है, और आपका शावर है, और देखिए टांगने के लिए भी है, और ऊपर में आपका स्मेल से बचाने के लिए भी है। और ये एक हैंगर रहता है कि आप अंदर में अगर कपड़ा उपड़ा बदलना चाहते हैं तो इसमें टांग के आप बदल सकते हैं। टॉयलेट के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि जब भी आप बाथरूम जाएं तो फ्लश वाल्व का ज़रूर यूज करें। दूसरा ये है कि यार इंडिया में हम लोग बाथरूम तो जाते हैं लेकिन उसको सही से इस्तेमाल इसलिए नहीं, नहीं कर पाते हैं। ये सब जो कोच अभी नया जो आ रहा है सब के सब में बायो लैब आ रहा है। बायो लैब का मतलब होता है कि वो बाहर डिस्चार्ज नहीं होता है, वो एक जगह पर स्पेसिफिक जगह बनाया हुआ है जहाँ मेंटेनेंस होता है वहाँ पर उसको डिस्चार्ज किया जाता है। तो उसमें बहुत आदमी देखते हैं बॉटल फेंक देता है, गुटखा का पैकेट फेंक देता है, कोई प्लास्टिक फेंक देता है। तो इस तरह से आप नहीं फेंकिए, नहीं तो क्या होता है टॉयलेट जाम होता है। जाम होने से क्या है पैसेंजर को ही प्रॉब्लम होता है। आप ही को बाथरूम जाइएगा तो पानी नहीं गिरा पाइएगा, बाथरूम साफ़ नहीं होगा, स्मेल आते रहेगा। तो इसलिए इस तरह की चीज़ों से बचिए। और इधर आप जैसे ही आप इन कीजिएगा तो ये आपका इंटीरियर हो गया ए सी टू टायर का। तो इसमें सबसे पहला जो यही होता है कि इसमें सीट कितना होता है, तो ए सी टू टायर में लगभग सीट होता है।
और ये सीट का क्वालिटी इसमें और से टीयर थ्री स्लीपर से काफ़ी बेहतर होता है, काफ़ी स्पॉन्जी होता है इसका सीट। और सामने एक तो आपका बड़ा सा मिरर रहेगा, इसमें कर्टन दिया हुआ रहता है, बड़ा सा पर्दा। और ये हो गया टी ट्रे, आप कुछ रख के खा सकते हैं या बॉटल वगैरह रख सकते हैं। और इधर आपका सब चार्जिंग का सॉकेट के लिए है, ये चार्जिंग सॉकेट है और दो दो ठो दिया हुआ है, देखिए एक ठो ये है और एक ठो एक है। और बाकी ये आपका हैंगर है सामान टांगने के लिए। और इधर देखिए ये एक ठो छोटा सा लाइट होता है जो एडजस्टेबल लाइट है, इसको आप ऐसे ऐसे करेंगे तो एडजस्टेबल लाइट है ये, इसको दबाने से ऑन होता है और फिर से दबाने से ऑफ हो जाएगा। ये देखिए इसको बोलते हैं बोतल होल्डर, मतलब पानी का बॉटल रखने के लिए उसका होल्डर है। और दूसरा है देखिए ये बायो टॉयलेट का ही है, इसमें अगर आप यहाँ पर आपको शो करेगा, पर आप इसमें गए हैं तो इसमें आपको ये वाला वैकेंट दिखाएगा, अगर ये वाला खाली है तो इसमें वैकेंट दिखाएगा। और दूसरा है देखिए ऊपर में एक सीसीटीवी कैमरा है, अगर आप अंदर में कुछ ऐसा गतिविधि करते हैं, उल्टा सीधा हरकत करते हैं तो आप कैमरे में कैद होइएगा और आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई भी किया जा सकता है रेलवे प्रशासन के द्वारा। तो ये सब चीज़ ऐसा कुछ कोई भी घटना नहीं करें। और इसमें जो सीट है लगभग दो ही टाइप का होता है, एक अपर होता है एक और लोअर होता है। जैसे ये अपर सीट है, ये लोअर सीट है। और इधर आपका साइड अपर हो गया, साइड लोअर हो गया। और दूसरा है इसमें कि प्राइवेसी का थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखा जाता है और साइड लोअर वालों को ज़्यादा प्राइवेसी मिलता है, क्योंकि देखिए ये बड़ा सा पर्दा लगाया हुआ रहता है ऊपर से लेकर नीचे तक, ये आपका पूरा का पूरा पैक हो गया। लेकिन इधर क्या है कि बीच में पार्टी पार्टीशन नहीं दिया हुआ है, आपको यहीं से पूरा लॉक करना होगा, ये जाके आपका बाहर से आपका प्राइवेसी हो गया। आप इसको पर्दा लगा लीजिए। इसके बाद एक और है मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ जो सबको आपको जानना चाहिए, इसको बोलते हैं अलार्म चेन पुलिंग यानी एसीपी। और अगर आप कोई इमरजेंसी में पड़ते हैं या आपको लगे कि नहीं गाड़ी हमको रोकना है, तब जाके इसको आपको नीचे की ओर पूरा ताकत से नीचे की ओर खींचना है। तब क्या होता है कि एसीपी अप्लाई होगा और गाड़ी आपका रुक। लेकिन हाँ, इसका यही है कि आप जब अप्लाई करेंगे तो प्रशासन आपको पकड़ेगा, उसको अब ठोस कारण पूछेगा, उसके बाद उसके हज़ार रुपये तक का जुर्माना भी है अगर बेवजह है आप अलार्म चेन खींचते हैं तो। और बाकी ऊपर में ये सब जो देख रहे हैं सब एसी पैनल्स है, यही से एसी का हवा अंदर से आता है। देखिए सामने लिखा हुआ है इमरजेंसी विंडो, इसका मतलब एरो का सीन दिया हुआ है, एरो राइट साइड में है तो राइट साइड में इमरजेंसी विंडो है। अब बताते हैं कि उसका क्या काम है। अगर बाई चांस गाड़ी का सारा का सारा दरवाज़ा लॉक हो गया और आप नहीं निकल पा रहे हैं या कोई ऐसा घटना घट गया जिससे दरवाज़ा लॉक है आप नहीं निकल पा रहे हैं, तब जाके यह इमरजेंसी विंडो यूज किया जाता है। इसको ऑपरेट करने का बहुत सिंपल उपाय है, यहाँ पे लिखा हुआ भी रहता है इंस्ट्रक्शन में। इसको पकड़ के ज़ोर से आपको बाहर की ओर खींचना है, तो उससे क्या होगा, रबर और ये सब बाहर निकल जाएगा और शीशा आपका बाहर की ओर आ जाएगा, तो फिर आप बाहर निकल जाएंगे। एसी टू टायर में जो सबसे बेस्ट सीट होता है, अब तक बहुत आदमी का जो फीडबैक मिलता है, वो सबसे ज़्यादा बेस्ट सीट होता है ये वाला। देखिए ये गाड़ी का मतलब कोच का एक एंड में ऐसा होता है और ये ऊपर होता है और एक नीचे। ये पूरा का पूरा सिर्फ यही दो आदमी का है। आपके पास जो सामान है आप चाहें तो इधर और नीचे बहुत अच्छा से आपको दो आदमी के, के लिए एनफ जगह होता है। और जिसको भी ये सीट मिलता है उनचास पचास, वो काफ़ी खुश रहता है, उसका सामान एडजस्ट होता है। दूसरी बात, ऐसे होता क्या है कि इधर दो दो चार आदमी होता है और इधर सिर्फ दो ही आदमी होता है, तो ये बेनिफिट होता है। और इधर देखिए कोच का दोनों इंड में, मतलब दरवाजे के पास इस इंड में भी और इस इंड में, दोनों इंड में आपको सीसीटीवी कैमरा है। जो भी आपका इसमें एक्टिविटी होता है सब कैप्चर होता है सामने, और कौन आ रहा है जा रहा है उसको भी कैप्चर कर लिया जाता है। तो इसलिए उस तरह का आप कोई भी हरकत ना करें ताकि प्रशासन के ध्यान आपके ऊपर है। और देखिए एक और चीज़ बताते हैं, इसको बोलते हैं अलार्म फायर। ये जो है, अगर गाड़ी में अचानक आग लग जाता है या कुछ ऐसा ज़्यादा स्पार्क होता है तो ये जो होता है बहुत ज़ोर ज़ोर से टी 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 का आवाज़ देने लगता है और लाइट जल जाता है। तो इससे पता चल जाता है कि गाड़ी में कुछ अप्रिय घटना हुआ है। फिर उसके बाद प्रशासन या जो रेल का कोई आदमी है वो आपको बताएगा कि इसके बारे में ऐसा ऐसे हुआ है, तब आपको सेफली उतार दिया जाएगा या साइड में गाड़ी को खड़ा करके उसका चेकअप किया जाएगा। 3rd ac में वही बहत्तर सीट होता है, तो वहीं सेकंड क्लास एसी में LHB coach में फिफ्टी टू होता है। और ये जो है देखिए इतना चौड़ा है, आप अगर बैठना चाहते हैं दिन में तो इसको खड़ा कर सकते हैं। खड़ा हो गया, ये बैठने वाला बन गया, आप ऊपर का दो आदमी आराम से बैठ सकते हैं। तो यही इसका कुछ फैसिलिटी है, जो नॉर्मल जानकारी जो पैसेंजर को जानना चाहिए उसके बारे में आपको बताया है। ऐसा तो जानने के लिए बहुत कुछ टेक्निकल चीज़ है जो पैसेंजर के को जानना उतना ज़रूरी नहीं है। और फायर एक्सटिंग्विशर वाला हमेशा याद रखिएगा, कभी भी बॉगी के दो इंड में रहता है, कुछ इंड में और एक उस इंड में रहता है। और कभी भी आग उग लगता है तो आप उसको कुछ नहीं, एक ठो पिन होता है उसको खोल दीजिए, उसके बाद ऐसे करके उसको दबा दीजिए, अपने आप उसे सी ओ टू निकलने लगे। दूसरा है 2nd ac का चार्ज 3rd ac के कंपैरिजन में ज़्यादा होता है। और इसमें आपको 3rd ac में भी पिलो दिया जाता है, आपका बेडशीट दिया जाएगा, कंबल दिया जाएगा। 2nd ac में भी आपको बेडशीट दिया जाएगा, कंबल दिया जाएगा, टॉवेल दिया जाएगा 2nd ac में। तो ये कुछ फैसिलिटी है, क्योंकि आपको उसी हिसाब से चार्ज लेती है रेलवे। और टिकट बुक के समय में ही I R C T C के द्वारा जब आप बुक करते हैं टिकट।
तो यही रहा आज कुछ का जानकारी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। और बीच-बीच में आपको इसी तरह का जानकारी वाला वीडियो और या किसी और टॉपिक से रिलेटेड नया नया जानकारी आपको देते रहेंगे। और बाकी जब कहीं घूमने जा रहे हैं तो उसका ब्लॉग मेरे चैनल पे आता रहता है, उसको भी आप इंजॉय कर सकते हैं। और इसी तरह से आप सपोर्ट करते रहे, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।